आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया correct about H-bonding in nucleotides. अब न्यूक्लियोटाइड्स क्या होते हैं ये देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्या होते हैं। हमारे पास ए टी जी सी ए दिए क्या गए हैं। हमारे पास क्या होता है कि जैसे कि हेट्रोसाइक्लिक बेस बोलते हैं इन्हें, हेट्रोसाइक्लिक बेस बोलते हैं। हेट्रोसाइक्लिक बेस के अंदर हम अगर पेंटोज शुगर ऐड कर दें, पेंटोज शुगर ऐड कर दें तो हमारे पास क्या मिलता है कि न्यूक्लियोसाइड मिलता है, न्यूक्लियोसाइड। अब न्यूक्लियोसाइड के अंदर अगर हम फॉस्फेट ग्रुप ऐड कर दें पी ओ फोर थ्री नेगेटिव, तो हमारे पास मिलता है nucleotide, जो कि इसमें क्वेश्चन में दिया गया है nucleotide, ये बनता है nucleotide. अब nucleotide का जो पॉलीमराइजेशन होता है, पॉलीमराइजेशन होता है तो हमारे पास मिलते हैं, तो हमारे पास मिलते हैं न्यूक्लिक एसिड। अब न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं, जो डीएनए और आरएनए होते हैं वो होते हैं दो न्यूक्लिक एसिड। देखिए न्यूक्लिक एसिड में क्या आता है, डीएनए एंड आरएनए। अब जो हेट्रोसाइक्लिक बेस होते हैं हमारे पास, हेट्रोसाइक्लिक बेस है ये दो टाइप के होते हैं, प्यूरिन बेस होते हैं और पिरिमिडिन बेस होते हैं। अब प्यूरिन बेस क्या होते हैं, प्यूरिन बेस और दूसरे होते हैं pyridine base, pyrimidine base, pyrimidine base होते हैं। अब ये दो टाइप के होते हैं, ये दो टाइप किसका ये होते हैं, एडेनिन, एडेनिन एंड गुआनिन। और ये होते हैं तीन टाइप के, देखिए ये होते हैं हमारे पास तीन। और जो प्यूरिन और पिरिमिडिन बेस होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस होते हैं, मतलब एक सब्सटेंस, मतलब एक डीएनए में जैसे प्यूरिन बेस की क्वांटिटी और पिरिमिडिन बेस की क्वांटिटी इक्वल होती है। ये क्या होते हैं, साइटोसिन, साइटोसिन, यूरासिल, यूरासिल और थाइमिन, ये तीन होते हैं। अब इसमें क्या होता है, प्यूरिन बेस और पिरिमिडिन बेस होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस होते हैं, मतलब एक इसमें से ऐड होगा तो ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। और जो इनकी क्वांटिटी है वो इक्वल होती है। तो जो डीएनए होता है, डीएनए होता है इसके अंदर देखिए जो एडिनिन होता है, एडिनिन होता है वो होता है थाइमिन से बॉन्ड करता है दो हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो गया, थाइमिन हो गया। एडिनिन का कॉम्प्लीमेंट्री होता है थाइमिन डीएनए के अंदर। और जो बच गया गुआनिन, उसका तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है इसके अंदर, इसकी किसके साथ होती है, साइटोसिन के साथ। डीएनए के अंदर तो ये कॉम्प्लीमेंट्री कॉम्बिनेशन होता है हमारे पास, ये होता है डीएनए के अंदर कॉम्प्लीमेंट्री। तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ, A plus G is equal to T plus C, मतलब एडिनिन और गुआनिन की क्वांटिटी इक्वल होगी थाइमिन और यूरासिल के इक्वल, ये दोनों क्वांटिटी इक्वल होती है, मतलब एक डीएनए के अंदर पिरिमिडिन बेसिस और प्यूरिन बेसिस की क्वांटिटी इक्वल होती है। ये हो गया। अब देखते हैं आरएनए में क्या होता है। आरएनए में जो होता है, आरएनए के अंदर क्या होता है वो देखते हैं हम।
आरएनए में क्या होता है, जो एडेनिन होता है वो यूरासिल के साथ दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है, और जो बच गया गुआनिन वो साइटोसिन के साथ ही तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है। तो ये होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस का कॉम्बिनेशन आरएनए के अंदर, और ये था डीएनए के अंदर। तो देखते हैं कि इसमें पूछ रहा है कि करेक्ट अबाउट nucleotide, nucleotide के अंदर पूछ रहा है तो एडेनिन थाइमिन के साथ है, गुआनिन साइटोसिन के साथ है, सही बात है ये। तो ये क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस का कॉम्बिनेशन सही है, तो मतलब ऑप्शन वन तो राइट है। अब देखते हैं सेकंड, सेकंड में क्या है, एडेनिन गुआनिन के साथ। एडेनिन और गुआनिन तो क्या है, प्यूरिन बेसिस है, इसका कॉम्प्लीमेंट्री तो पिरिडिन मिलेगा ना, तो ये दोनों तो आपस में सेम ही हो गए, तो इस वजह से क्या हो गया, ये तो गलत हो गया। अब देखते हैं गुआनिन और थाइमिन, गुआनिन और थाइमिन देखिए किसी में भी नहीं मिल रहे हैं हमारे पास, ना तो आरएनए में है ना डीएनए में, मतलब डीएनए में भी नहीं है और आरएनए में नहीं है। तो गुआनिन किसके साथ होता है, साइटोसिन के साथ होता है, तो ये भी गलत हो गया, गुआनिन साइटोसिन के साथ, और एडेनिन एडेनिन तो होता ही नहीं है, और ना थाइमिन थाइमिन सेम तो होता ही नहीं है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। तो हमारे पास first option is the right answer. Thank you friends.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।